नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम CPCT exam November 2022 के लिए कंप्यूटर से संबंधित एक इंपोर्टेंट टॉपिक का रिवीजन करने वाले हैं। यह हमारा CPCT exam November 2022 के लिए पार्ट नंबर 27 है। इस वीडियो में हम CPCT exam के लिए एक इंपोर्टेंट टॉपिक का रिवीजन करने वाले हैं। आज का हमारा जो टॉपिक होगा वह होगा इनपुट डिवाइसेस और आउटपुट डिवाइसेस। CPCT exam के लिए इनपुट डिवाइसेस और आउटपुट डिवाइसेस एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, क्योंकि पेपर में पांच से छह क्वेश्चन इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस से संबंधित होते हैं। आप सभी कई दिनों से हमारे चैनल के माध्यम से CPCT exam के लिए तैयारी कर रहे हैं। अब आपके एग्जाम के लिए दो या तीन दिन का ही समय बचा हुआ है, तो अब हम अपने चैनल पर कुछ इंपोर्टेंट टॉपिक का रिवीजन करने वाले हैं, ताकि आपने अभी तक जो भी पढ़ा है उन सभी टॉपिक को आप कम से कम समय में एक बार रिवाइज कर पाएं। तो आज की जो वीडियो है वह इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस पर होने वाली है। आने वाली वीडियोस में हम कुछ और भी इंपोर्टेंट टॉपिक का रिवीजन करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो का। देखते हैं इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस कौन-कौन सी होती हैं, किस इनपुट डिवाइस का क्या पर्पस होता है, क्या उनकी वर्किंग होती है। तो सबसे पहले आपको यह समझना होगा कि इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं। इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं? इनपुट डिवाइसेस वह डिवाइसेस होती हैं जिनके द्वारा डेटा को कंप्यूटर में इनपुट किया जाता है। मतलब कंप्यूटर सिस्टम में डेटा को भेजने के लिए, कंप्यूटर सिस्टम में डेटा को एंटर करने के लिए जिन डिवाइसेस का यूज किया जाता है उन्हें कहा जाता है इनपुट डिवाइस। वह सभी डिवाइस जो कंप्यूटर सिस्टम में डेटा को भेजने के लिए, डेटा को एंटर करने के लिए यूज की जाती हैं, वह कहलाती हैं इनपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस कुछ हार्डवेयर डिवाइस होती हैं जो कि कंप्यूटर सिस्टम में डेटा को एंटर करने के लिए या डेटा को भेजने के लिए यूज की जाती हैं। इनपुट डिवाइस कई प्रकार की होती हैं। कुछ इनपुट डिवाइस जो इंपोर्टेंट हैं उनके नाम हमने यहां पर लिखे हैं। हम इन सभी की वर्किंग, इनका पर्पस भी समझने वाले हैं, क्योंकि इन सभी डिवाइसेस से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं। पहली इनपुट डिवाइस है हमारी कीबोर्ड, दूसरी है mouse, joystick, track ball, scanner, OCR, MICR, OBR, OMR, QR, touch screen, light pen, digital camera, microphone, digitiser tablet और बायोमेट्रिक डिवाइस। यह सभी इनपुट डिवाइस होती हैं जिनके माध्यम से कंप्यूटर सिस्टम में डेटा को इनपुट किया जाता है। इन सभी डिवाइसेस से संबंधित कई बार पेपर में क्वेश्चन पूछे गए हैं और पूछे ही जाते हैं, क्योंकि यही सभी इनपुट डिवाइस हैं। इनसे संबंधित आपको दो तीन क्वेश्चन जरूर मिलेंगे। जैसे कि आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सबसे ज्यादा यूज होने वाली इनपुट डिवाइस कौन-कौन सी होती हैं? सबसे ज्यादा जो यूज होने वाली इनपुट डिवाइस हैं वह होती है कीबोर्ड और माउस। कीबोर्ड और माउस ऐसी इनपुट डिवाइस हैं जिनका उपयोग सबसे अधिक किया जाता है। कीबोर्ड और माउस दो ऐसी इनपुट डिवाइस हैं जिनका उपयोग सबसे अधिक किया जाता है। तो आपसे इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यहां पर हम एक एक इनपुट डिवाइस से संबंधित कुछ इंपोर्टेंट टॉपिक को समझने वाले हैं। जैसे कि जो पहली इनपुट डिवाइस है हमारी कीबोर्ड। कीबोर्ड से संबंधित आपको कई प्रकार के यहां पर पॉइंट समझने होंगे, कई प्रकार की बातों को ध्यान रखना होगा। जैसे कि पहला पॉइंट, कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है। कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है। कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है कि निम्न में से कौन एक इनपुट डिवाइस है या निम्न में से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है। आपको कुछ डिवाइस के नाम दिए जाते हैं जिसमें कुछ इनपुट डिवाइस होती हैं, कुछ आउटपुट डिवाइस होती हैं, कुछ स्टोरेज डिवाइस होती हैं, और आपसे पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन इनपुट डिवाइस है या निम्न में से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है। तो कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस होती है, कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस होती है। कीबोर्ड में मल्टीपल टाइप्स की की होती हैं, कई प्रकार के बटन होते हैं, की होती हैं। जैसे कि कीबोर्ड में जो फंक्शन की होती है, फंक्शन की वह होती है टोटल ट्वेल्व, बारह फंक्शन की होती हैं, जो कि एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक होती हैं। पहला क्वेश्चन आपको क्या तैयार करने मिल गया, कीबोर्ड में टोटल बारह फंक्शन की होती हैं जो कि एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक होती हैं। फंक्शन की मतलब किसी स्पेशल फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए यूज की जाती हैं, उसका नाम ही है फंक्शन की। फंक्शन की मतलब किसी स्पेशल फंक्शन को परफॉर्म करती है। दूसरा क्वेश्चन आपको तैयार करना है, कीबोर्ड में न्यूमेरिकल की कितनी होती है, न्यूमेरिक की वह होंगी जीरो से लेकर नाइन तक, मतलब टोटल की दस। यहां पर जो न्यूमेरिकल की होती है वह होती है जीरो से लेकर नाइन तक। आपसे पूछा जा सकता है कीबोर्ड में मॉडिफायर की कौन सी होती है, मॉडिफायर की, मॉडिफायर की, मॉडिफायर की कौन सी कहलाती है, वह की जो किसी अदर की की वर्किंग को मॉडिफाई कर देती हैं, अदर की की वर्किंग को बदल देती हैं, वह कहलाती है मॉडिफायर की। जैसे कि ऑल्ट, कंट्रोल शिफ्ट, यह सभी कौन सी की कहलाती हैं? मॉडिफायर की। मॉडिफायर की मतलब ऐसी की जो किसी दूसरी की की वर्किंग को बदल देती हैं। जनरली मॉडिफायर की का उपयोग किया जाता है शॉर्टकट की बनाने के लिए। शॉर्टकट की जब बनती है तो कम से कम दो की से बनती है। तो जो मॉडिफायर की होती है ऑल्ट कंट्रोल शिफ्ट, इनके माध्यम से ही शॉर्टकट की को बनाया जाता है। मैक्सिमम शॉर्टकट की इनके माध्यम से ही बनती है। तो ऑल्ट कंट्रोल शिफ्ट मॉडिफायर की होती है जो कि किसी दूसरी की की वर्किंग को बदल देती हैं। इनका उपयोग शॉर्टकट की बनाने के लिए किया जाता है। कई बार आपसे पेपर में पूछा जा सकता है कि शिफ्ट की किस प्रकार की की होती है, ऑल्ट की किस प्रकार की की होती है, या कई बार पेपर में पूछा भी गया है ऑल्ट कंट्रोल शिफ्ट किस प्रकार की की होती है। यह होती है मॉडिफायर की। मॉडिफायर की मतलब जो किसी दूसरी की की वर्किंग को मॉडिफाई कर देती हैं, बदल देती हैं। नेक्स्ट आपको तैयार करना है टॉगल की। टॉगल की कौन सी होती है? टॉगल की वह कहलाती है जो एक बार प्रेस करने पर ऑन हो जाती हैं, एक्टिवेट हो जाती हैं, और दोबारा प्रेस करने पर डीएक्टिवेट हो जाती हैं या ऑफ हो जाती हैं। कीबोर्ड में टॉगल की वह की कहलाती हैं जो एक बार प्रेस करने पर एक्टिवेट हो जाती हैं, मतलब ऑन हो जाती हैं, और दोबारा प्रेस करने पर ऑफ हो जाती हैं, जैसे कि कैप्स लॉक, जैसे कि नंबर लॉक, जैसे कि स्क्रॉल लॉक। तीन की होती हैं number lock, caps lock, scroll lock. यह तीनों टॉगल की का एग्जाम्पल हैं। टॉगल की मतलब जो एक बार प्रेस करने पर ऑन हो जाती हैं और दोबारा प्रेस करने पर ऑफ हो जाती हैं, उन्हें कहा जाता है टॉगल की। फंक्शन की कौन सी होती है? एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक। न्यूमेरिकल की कौन सी होती है? जीरो से लेकर नाइन तक। ऑल्ट कंट्रोल शिफ्ट किस प्रकार की की होती है? यह होती है मॉडिफायर की। और टॉगल की कौन सी होती है? जो एक बार प्रेस करने पर ऑन होती है, दोबारा प्रेस करने पर ऑफ होती है, जैसे कि कैप्स लॉक, नंबर लॉक और स्क्रॉल लॉक। यहां पर आपको एक क्वेश्चन और तैयार करना है। कीबोर्ड में अल्फाबेटिकल की कितनी होती हैं? वह होंगी ए से लेके जेड तक, मतलब कि छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स। अल्फाबेटिकल की कितनी होती हैं? ट्वेंटी सिक्स। आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कीबोर्ड का इन्वेंशन या कीबोर्ड का आविष्कार किसके द्वारा किया गया है? तो कीबोर्ड का इन्वेंशन या कीबोर्ड का आविष्कार क्रिस्टोफर लेथम सोलेस के द्वारा किया गया है। क्रिस्टोफर लेथम सोलेस के द्वारा कीबोर्ड का इन्वेंशन या कीबोर्ड का आविष्कार किया गया है। तो कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है जो कि डेटा को इनपुट करने के लिए यूज की जाती है। कीबोर्ड के द्वारा अल्फा न्यूमेरिकल डेटा को इनपुट किया जाता है। अल्फा न्यूमेरिकल मतलब अल्फाबेट भी होते हैं, नंबर भी होते हैं, सिंबल भी होते हैं। कीबोर्ड में बारह प्रकार की फंक्शन की होती हैं, एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक। दस हमारी न्यूमेरिकल की होती हैं, जीरो से लेकर नाइन तक।
Alt control shift modifier key होती हैं जो अदर की की वर्किंग को बदल देती हैं। टॉगल की होती caps lock, number lock, scroll lock, जो कि एक बार प्रेस करने पर ऑन होती है, दोबारा प्रेस करने पर ऑफ होती है। अल्फाबेटिकल की मतलब अल्फाबेट की होती है 26 ए से लेकर जेड तक। और कीबोर्ड का इन्वेंशन, कीबोर्ड का आविष्कार क्रिस्टोफर लेथम सोलेस के द्वारा किया गया है। तो यहां पर हमने पहली इनपुट डिवाइस को समझा, कीबोर्ड को। अब समझते हैं दूसरी इनपुट डिवाइस जो कि होती है माउस। तो माउस भी एक इनपुट डिवाइस है, माउस भी एक इनपुट डिवाइस है जो कि इंस्ट्रक्शन को इनपुट करती है। इंस्ट्रक्शन को, इंस्ट्रक्शन मतलब निर्देश को। कीबोर्ड के द्वारा तो अल्फा न्यूमेरिकल डेटा को इनपुट किया जाता है, लेकिन माउस के द्वारा इंस्ट्रक्शन को इनपुट किया जाता है, किसी निर्देश को इनपुट किया जाता है। और माउस एक पॉइंटिंग डिवाइस भी होती है, पॉइंटिंग डिवाइस। माउस के द्वारा हम कर्सर को मूव कर सकते हैं, स्क्रीन पर किसी पॉइंट पर पॉइंट आउट कर सकते हैं, कर्सर को किसी पॉइंट पर ले जा सकते हैं। तो माउस एक पॉइंटिंग डिवाइस होती है, माउस एक पॉइंटिंग डिवाइस होती है। माउस एक इनपुट डिवाइस है जिसका उपयोग इंस्ट्रक्शन को, निर्देश को इनपुट करने के लिए किया जाता है। माउस एक पॉइंटिंग डिवाइस भी होती है, माउस के द्वारा इंस्ट्रक्शन या निर्देश को इनपुट किया जाता है। माउस में तीन प्रकार के बटन होते हैं, लेफ्ट क्लिक, राइट क्लिक और scroll. Left click, right click और स्क्रॉल। यह थी हमारी दूसरी इनपुट डिवाइस माउस। आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि माउस का इन्वेंशन या माउस का आविष्कार किसके द्वारा किया गया है? तो माउस का इन्वेंशन या आविष्कार किया गया है डगलस एंजलबार्ट के द्वारा। डगलस एंजलबार्ट ने माउस का इन्वेंशन या आविष्कार किया था। माउस एक इनपुट डिवाइस है जो कि इंस्ट्रक्शन को इनपुट करती है। माउस में तीन बटन होते हैं, लेफ्ट क्लिक, राइट क्लिक और स्क्रॉल। माउस का इन्वेंशन डगलस एंजलबार्ट के द्वारा किया गया है। देखते हैं हमारी अगली इनपुट डिवाइस को, जो कि है जॉयस्टिक। जॉयस्टिक, जॉयस्टिक और ट्रैक बॉल। आपको दो इनपुट डिवाइस को एक साथ समझना है, जॉयस्टिक और ट्रैक बॉल। जॉयस्टिक और ट्रैक बॉल दोनों ही गेमिंग वाली इनपुट डिवाइस हैं, गेमिंग वाली। कई बार पूछ लिया जाता है कि निम्न में से कौन एक गेमिंग इनपुट डिवाइस है, तो जॉयस्टिक और ट्रैक बॉल दोनों ही गेमिंग इनपुट डिवाइस हैं जिनका यूज गेम प्ले करने के लिए किया जाता है। और यह दोनों ही पॉइंटिंग डिवाइस भी होती हैं। पॉइंटिंग डिवाइस है मतलब जब आप गेम प्ले करते हैं तो कर्सर का मूवमेंट करने के लिए जॉयस्टिक और ट्रैक बॉल का यूज किया जाता है। दोनों ही इनपुट डिवाइस होती हैं जो कि पॉइंटिंग डिवाइस भी होती हैं। कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है गेम प्ले करने के लिए किस इनपुट डिवाइस का यूज किया जाता है, वह होगी या तो जॉयस्टिक या ट्रैक बॉल। दोनों ही इनपुट डिवाइस हैं, दोनों का यूज गेम प्ले करने के लिए किया जाता है और दोनों ही पॉइंटिंग डिवाइस का एग्जाम्पल होती हैं। तो जॉयस्टिक और ट्रैक बॉल गेमिंग वाली इनपुट डिवाइस होती हैं।
हमारी नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है स्कैनर। स्कैनर स्कैनर एक ऐसी इनपुट डिवाइस है जो डेटा को बिना टाइप किए इनपुट करने की सुविधा देती है। डेटा को बिना टाइप करे इनपुट करने की सुविधा देता है स्कैनर। स्कैनर का यूज हार्ड कॉपी आउटपुट को सॉफ्ट कॉपी आउटपुट में कन्वर्ट करने के लिए किया जाता है। ध्यान रखें, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कौन सी input device hard copy output को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करती है। हार्ड कॉपी आउटपुट मतलब जो पेपर पर प्रिंट आउट होता है उसे कहा जाता है हार्ड कॉपी आउटपुट। यदि हमें उसको बदलना है किसमें, सॉफ्ट कॉपी आउटपुट में, तो हम यूज करेंगे किसका, स्कैनर का। स्कैनर एक ऐसी इनपुट डिवाइस है जो हार्ड कॉपी आउटपुट को सॉफ्ट कॉपी आउटपुट में कन्वर्ट करती है। हार्ड कॉपी आउटपुट को सॉफ्ट कॉपी आउटपुट में कन्वर्ट करती है और स्कैनर के द्वारा किसी डेटा को डायरेक्ट इनपुट किया जा सकता है। डायरेक्ट, आपके पास कोई डॉक्यूमेंट है, कोई लेटर है, कोई इमेज है, कोई ग्राफिक्स है, यदि आप उसको इनपुट करना चाहते हैं तो आप स्कैनर का यूज कर सकते हैं। जैसे आप अपना फोटो स्कैन करते हैं, सिग्नेचर स्कैन करते हैं, कोई मार्कशीट स्कैन करते हैं, तो वह किसके माध्यम से करते हैं, स्कैनर के माध्यम से। स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है जो कि हार्ड कॉपी आउटपुट को सॉफ्ट कॉपी आउटपुट में बदलता है और स्कैनर के द्वारा image, graphics, signature, photo, document को डायरेक्ट इनपुट किया जा सकता है। स्कैनर। नेक्स्ट हमारी इनपुट डिवाइस है OCR. OCR, MICR, OBR, OMR और क्यूआर, यह सभी स्कैनर के टाइप होते हैं। स्कैनर के ही टाइप होते हैं ओसीआर, एमआईसीआर, ओबीआर, ओएमआर और क्यूआर। यह सभी स्कैनर के टाइप होते हैं, लेकिन सबकी वर्किंग अलग-अलग होती है। अभी हमने स्कैनर को समझा। स्कैनर का यूज क्या है, किसी डॉक्यूमेंट को, किसी इमेज को, किसी ग्राफिक्स को, फोटो को डायरेक्ट इनपुट करना है, हार्ड कॉपी आउटपुट को सॉफ्ट कॉपी में बदलना है, तो हम स्कैनर का यूज करते हैं। अब स्कैनर का दूसरा टाइप हमें मिल गया ओसीआर। ओसीआर का फुल फॉर्म याद करना है आपको, ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर या optical character recognition. Optical character reader या ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन। ओसीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर या ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन। ओसीआर भी स्कैनर का एक टाइप है जो कि स्कैन होने वाले डॉक्यूमेंट को एडिट करने की सुविधा देता है। ओसीआर का मेन एडवांटेज क्या है? यदि आप ओसीआर से किसी लेटर को, किसी डॉक्यूमेंट को स्कैन करते हैं तो आप उसको स्कैन करने के बाद वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में एडिट भी कर सकते हैं। यह इसकी खास बात होती है।
जो ओसीआर स्कैनर है यह स्कैन करने के बाद डॉक्यूमेंट को एडिट करने की सुविधा देता है ओसीआर। ओसीआर का फुल फॉर्म क्या है? ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर या ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, जो कि स्कैन होने वाले डॉक्यूमेंट को वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में एडिट करने की सुविधा देता है। ओसीआर स्कैनर का टाइप है जो कि स्कैन होने वाले डॉक्यूमेंट को एडिट करने की सुविधा भी प्रदान करता है। नेक्स्ट स्कैनर का टाइप है, नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है एमआईसीआर। एमआईसीआर, एक तो आपसे इसका फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। एमआईसीआर का फुल फॉर्म होता है magnetic ink character recognition. Magnetic ink character recognition. MICR का फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। जो एमआईसीआर स्कैनर है इसका यूज बैंकिंग सेक्टर में किया जाता है। बैंकिंग सेक्टर में आपसे पूछा जा सकता है पेपर में किस स्कैनर का उपयोग या किस इनपुट डिवाइस का उपयोग बैंकिंग सेक्टर में किया जाता है, वह होता है एमआईसीआर। एमआईसीआर का फुल फॉर्म क्या है? Magnetic ink character recognition. MICR एक इनपुट डिवाइस होती है जिसका यूज बैंकिंग सेक्टर में किया जाता है। बैंक में जो चेक नंबर होता है उस चेक नंबर को स्कैन करने के लिए एमआईसीआर स्कैनर का यूज किया जाता है। एमआईसीआर का फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन, जिसका यूज बैंकिंग सेक्टर में किया जाता है। बैंक में जो चेक नंबर होता है उसको स्कैन करने के लिए एमआईसीआर स्कैनर का यूज किया जाता है। तो आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है एमआईसीआर का फुल फॉर्म। दूसरा पूछा जा सकता है चेक नंबर को स्कैन करने के लिए किस स्कैनर का यूज किया जाता है, वह होगा एमआईसीआर। नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है हमारा ओबीआर। ओबीआर मतलब optical barcode reader. Optical barcode reader. OBR का फुल फॉर्म क्या है? Optical barcode reader. OBR का फुल फॉर्म क्या होता है? Optical barcode reader. आपको पहले यह समझना होगा कि बारकोड क्या होता है। बारकोड, जब आप कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं, कोई वस्तु खरीदते हैं, तो आपने देखा होगा उस पर कुछ वर्टिकल लाइन बनी होती है, अलग-अलग साइज की वर्टिकल लाइन बनी होती है, जिनके नीचे कुछ नंबर भी लिखे होते हैं इस प्रकार के। यह कहलाता है बारकोड। बारकोड किसी प्रोडक्ट पर प्रिंट होने वाली वर्टिकल लाइन होती है जो उस प्रोडक्ट से संबंधित इंफॉर्मेशन को स्टोर करती है। कई प्रकार के प्रोडक्ट में बारकोड प्रिंट होता है। बारकोड एक सीक्रेट कोड होता है जिसमें उस प्रोडक्ट से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी स्टोर होती है। यदि हमें इस बारकोड को स्कैन करना है तो एक स्कैनर की आवश्यकता होती है जिसे कहा जाता है OBR, optical barcode reader. CPCT के पेपर में कई बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है, किसी प्रोडक्ट पर प्रिंट होने वाली वर्टिकल लाइन को क्या कहा जाता है जो उस प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन को स्टोर करती हैं, उन्हें कहा जाता है बारकोड।
बारकोड किसी प्रोडक्ट पर प्रिंट होने वाली वर्टिकल लाइन होती है और बारकोड उस प्रोडक्ट से संबंधित जानकारी को स्टोर करती हैं। बारकोड को स्कैन करने के लिए एक स्कैनर की आवश्यकता होती है जिसका नाम होता है OBR, ऑप्टिकल बारकोड रीडर। तो बारकोड को स्कैन करने के लिए ओबीआर का यूज किया जाता है। ओबीआर का फुल फॉर्म होता है optical barcode reader. Next input device है हमारी ओएमआर। ओएमआर, ओएमआर जिसका फुल फॉर्म होता है optical mark recognition. Optical mark recognition, optical mark recognition OMR का फुल फॉर्म होता है। और यह स्कैनर का एक ऐसा टाइप है जो कि ओएमआर सीट को स्कैन करता है। आपसे पूछा जा सकता है कि ओएमआर सीट को स्कैन करने के लिए किस स्कैनर का उपयोग किया जाता है। ओएमआर सीट मतलब जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं ऑफलाइन, उसमें आपने देखा होगा एक क्वेश्चन के चार ऑप्शन होते हैं, आंसर होते हैं। आप किसी एक सर्किल को पेंसिल से या पेन से डार्क करते हैं। उस ओएमआर सीट को स्कैन करने के लिए ओएमआर स्कैनर का यूज किया जाता है और ओएमआर का फुल फॉर्म होता है optical mark recognition. Optical mark recognition. OMR का यूज कॉम्पिटिटिव एग्जाम में किया जाता है, ओएमआर सीट को स्कैन करने के लिए किया जाता है और ओएमआर का फुल फॉर्म होता है optical mark recognition. Optical mark recognition. तो हमने पहली इनपुट डिवाइस समझी कीबोर्ड, दूसरी इनपुट डिवाइस समझी mouse, joystick, track ball, scanner, OCR, MICR, OBR, OMR. हमारी नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है क्यूआर। क्यूआर जो कि करंट टाइम पर सबसे ज्यादा यूज होता है। क्यूआर, क्यूआर का फुल फॉर्म क्या होता है? Quick response. Quick response. QR code का मतलब होता है क्विक रिस्पॉन्स कोड, जो आप आजकल ऑनलाइन पेमेंट करते हैं क्यूआर कोड स्कैन करके, आपका जो आधार कार्ड बना है उस पर भी क्यूआर कोड है। करंट टाइम पर आप कोई ऑनलाइन डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं, डाउनलोड करते हैं, कोई ऑनलाइन सर्टिफिकेट बनवाते हैं, आपने देखा होगा उस पर क्यूआर कोड बना होता है। जैसे कि आधार कार्ड है, आप कोई ऑनलाइन डॉक्यूमेंट डाउनलोड करते हैं, कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं, तो आजकल मैक्सिमम फील्ड में क्यूआर कोड का यूज किया जाता है। क्यूआर कोड किसी प्रोडक्ट या किसी पर्सन से संबंधित इंफॉर्मेशन को सिक्योरिटी के साथ स्टोर करता है। यदि आप क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे तो उस क्यूआर कोड से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी को आप चेक कर सकते हैं। क्यूआर का फुल फॉर्म क्या होता है? Quick response. Quick response. Current time पर सभी प्रकार के प्रोडक्ट में, डॉक्यूमेंट में और जो गवर्नमेंट अथॉरिटी के द्वारा डॉक्यूमेंट दिए जाते हैं, जैसे कि आधार कार्ड, तो वहां पर क्यूआर कोड का यूज किया जाता है, जो कि किसी पर्सन या किसी प्रोडक्ट से संबंधित इंफॉर्मेशन को सिक्योरिटी के साथ स्टोर करता है। क्यूआर भी इनपुट डिवाइस है और क्यूआर का फुल फॉर्म होता है क्विक रिस्पॉन्स कोड। आपसे पूछा जा सकता है क्यूआर कोड में क्यूआर का फुल फॉर्म क्या होता है? क्विक रिस्पॉन्स, जो कि एक इनपुट डिवाइस है जो किसी प्रोडक्ट या किसी पर्सन से संबंधित इंफॉर्मेशन को सिक्योरिटी के साथ स्टोर करता है। नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है हमारी touch screen. Touch screen, touch screen भी एक इनपुट डिवाइस है जो कि आप स्मार्टफोन में यूज करते हैं, मोबाइल फोन में, एटीएम मशीन में यूज करते हैं, कई जगह पर, कई प्लेस पर टच स्क्रीन डिवाइस का यूज किया जाता है। टच स्क्रीन में आप स्क्रीन को टच करके डेटा को इनपुट करते हैं, वह डेटा आपके मोबाइल फोन में, लैपटॉप में या एटीएम मशीन में इनपुट हो जाता है। आप टच स्क्रीन के माध्यम से डेटा को इनपुट कर सकते हैं। साथ ही साथ जो टच स्क्रीन होती है उस पर हमें आउटपुट भी शो किया जाता है। टच स्क्रीन एक ऐसी डिवाइस है जिसमें हम डेटा को इनपुट भी कर सकते हैं और प्रोसेसिंग करने के बाद हमें उस पर आउटपुट भी शो किया जाता है। मतलब टच स्क्रीन को हम इनपुट डिवाइस भी कह सकते हैं और आउटपुट डिवाइस भी कह सकते हैं। टच स्क्रीन एक ऐसी डिवाइस हो सकती है जो इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस दोनों का वर्क करती है। क्यों? क्योंकि इनपुट डिवाइस में हम डेटा को इनपुट भी कर सकते हैं और डेटा को आउटपुट के रूप में देख भी सकते हैं। तो टच स्क्रीन में डेटा को इनपुट भी किया जा सकता है और डेटा को आउटपुट के रूप में शो भी किया जा सकता है। नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है हमारी लाइट पेन। लाइट पेन जो कि एक इनपुट डिवाइस है, साथ ही साथ एक पॉइंटिंग डिवाइस भी है। पॉइंटिंग डिवाइस, लाइट पेन एक पेन की तरह होता है जिससे एक लेजर लाइट को स्क्रीन पर फोकस किया जाता है। जब आप लाइट को स्क्रीन पर फोकस करते हैं तो जिस डायरेक्शन में पेन को मूव किया जाता है उस डायरेक्शन में ड्राइंग की जाती है या किसी टेक्स्ट को राइट किया जा सकता है, लिखा जा सकता है। तो लाइट पेन एक इनपुट डिवाइस है, एक पॉइंटिंग डिवाइस है जिसमें एक लाइट के माध्यम से स्क्रीन पर किसी ऑब्जेक्ट को ड्रॉ किया जाता है। लाइट पेन एक इनपुट डिवाइस होती है और एक पॉइंटिंग डिवाइस भी होती है। नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है हमारा digital camera. Digital camera, digital camera या वेब कैम भी हो सकता है। वेब कैम, वेब कैम भी कई बार पेपर में पूछा गया है। डिजिटल कैमरा या वेब कैम, लैपटॉप में, मोबाइल में जो कैम होता है, कैमरा होता है, लैपटॉप में आपने देखा होगा वेब कैम होता है।
वेबकैम भी एक इनपुट डिवाइस है जो कि ग्राफिक्स को या वीडियो को इनपुट करने के लिए यूज किया जाता है। कई बार पेपर में पूछा गया है निम्न में से किस इनपुट डिवाइस का यूज ग्राफिकल डेटा को इनपुट करने के लिए किया जाता है या ग्राफिक्स या वीडियो को इनपुट करने के लिए किया जाता है, वह होगा डिजिटल कैमरा या वेबकैम। जो लैपटॉप में कैमरा होता है वेबकैम, उसके द्वारा किसी इमेज को या किसी वीडियो को भी इनपुट किया जा सकता है। तो डिजिटल कैमरा या वेबकैम या वेब कैमरा एक इनपुट डिवाइस होती है जिसके द्वारा ग्राफिक्स को, इमेज को या वीडियो को इनपुट किया जा सकता है। नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है हमारी माइक्रोफोन। माइक्रोफोन या माइक, माइक्रोफोन या माइक यह एक इनपुट डिवाइस है जिसके द्वारा ऑडियो डेटा को, साउंड डेटा को इनपुट किया जाता है। यदि हमें ऑडियो या साउंड को इनपुट करना है तो हम माइक्रोफोन का यूज करेंगे, माइक का, जो कि डेटा को इनपुट करता है ऑडियो या साउंड के रूप में। आपसे पूछा जा सकता है वॉइस डेटा को इनपुट करने के लिए किस इनपुट डिवाइस का यूज किया जाता है, वह होगा माइक्रोफोन या माइक। माइक या माइक्रोफोन के द्वारा ऑडियो या साउंड डेटा को इनपुट किया जाता है। नेक्स्ट इनपुट डिवाइस है हमारी डिजिटाइजर टैबलेट। डिजिटाइजर टैबलेट यह एक टैबलेट के रूप में होती है जिसके साथ एक स्टिक होती है। स्टिक, स्टिक को एक फ्लैट पैनल पर मूव किया जाता है, ड्रॉ किया जाता है। तो हम टैबलेट पर, सरफेस पर, फ्लैट पैनल पर जो भी ड्रॉ करते हैं वह कंप्यूटर सिस्टम पर हमें शो किया जाता है। यह एक टैबलेट के रूप में होता है जिसके साथ एक स्टिक भी होती है। स्टिक को फ्लैट पैनल पर, सरफेस पर ड्रॉ किया जाता है। हम जो भी इनपुट करते हैं वह शेप, वह ड्राइंग, वह टेक्स्ट हमें कंप्यूटर सिस्टम की स्क्रीन पर शो किया जाता है। डिजिटाइजर टैबलेट एक इनपुट डिवाइस है जिसके साथ एक स्टिक होती है। स्टिक को फ्लैट पैनल पर, सरफेस पर ड्रॉ किया जाता है। जो भी हम ड्रॉ करते हैं, जो भी हम शेप बनाते हैं, जो टेक्स्ट लिखते हैं, वह स्क्रीन पर शो किया जाता है। डिजिटाइजर टैबलेट भी एक इनपुट डिवाइस होती है। नेक्स्ट हमारी लास्ट इनपुट डिवाइस है बायोमेट्रिक डिवाइस। बायोमेट्रिक डिवाइस जो कि करंट टाइम पर बहुत अधिक यूज की जाती हैं। यदि आपको थंब एक्सप्रेशन को स्कैन करना है, आपको फिंगरप्रिंट को स्कैन करना है, आपको फेस डिटेक्शन का यूज करना है, आपको रेटिना को स्कैन करना है, यहां पर बायोमेट्रिक डिवाइस का यूज किया जाता है। बायोमेट्रिक डिवाइस सेंसर पर वर्क करती है जिससे आप थंब एक्सप्रेशन को, फिंगरप्रिंट को, रेटिना को, फेस डिटेक्शन को स्कैन कर सकते हो। आधार कार्ड बनाते समय, मोबाइल में लॉक ओपन करने के लिए थंब एक्सप्रेशन का, फिंगरप्रिंट का, या फेस डिटेक्शन का यूज किया जाता है, वह सभी होती हैं बायोमेट्रिक डिवाइस, जिनके द्वारा फिंगरप्रिंट्स को, रेटिना को या फेस को स्कैन किया जाता है, वह सभी कहलाती हैं हमारी बायोमेट्रिक डिवाइस। तो यह होती है हमारी इनपुट डिवाइस, जिनके माध्यम से डेटा को कंप्यूटर सिस्टम में एंटर किया जाता है। कुछ इनपुट डिवाइस अल्फा न्यूमेरिकल डेटा को इनपुट करती हैं, कुछ डिवाइस पॉइंटिंग या इंस्ट्रक्शन को इनपुट करती हैं, कुछ डिवाइस डायरेक्ट डेटा को इनपुट करती हैं, कुछ डिवाइस ऑडियो या साउंड को इनपुट करती हैं और कुछ डिवाइस फिंगरप्रिंट को या रेटिना को या फेस डिटेक्शन टेक्निक पर वर्क करती हैं। यह होती है हमारी इनपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन पेपर में पूछे जा सकते हैं। आप सभी इनपुट डिवाइस के नाम जरूर याद करें और जो भी हमने इंपोर्टेंट टॉपिक को समझा है उनको याद करें। यह थी हमारी इनपुट डिवाइस। अब हम समझने वाले हैं आउटपुट डिवाइसेस को। आउटपुट डिवाइस कौन-कौन सी होती हैं, कौन सी आउटपुट डिवाइस का क्या कार्य होता है, देखते हैं आउटपुट डिवाइस को। आउटपुट डिवाइस कौन सी डिवाइस होती है जो कि हमें आउटपुट प्रदान करती हैं। इनपुट डिवाइस कौन सी डिवाइस थी जिनके द्वारा कंप्यूटर सिस्टम में डेटा को एंटर किया जाता है, डेटा को भेजा जाता है, वह कहलाती है इनपुट डिवाइस। आउटपुट डिवाइस कौन सी होंगी? वह डिवाइस जो हमें आउटपुट प्रदान करती हैं, अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग मेथड से आउटपुट प्रदान करने वाली डिवाइस कहलाती हैं आउटपुट डिवाइस। आउटपुट डिवाइस कौन-कौन सी हैं? जैसे कि मॉनिटर। मॉनिटर मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करता है, सॉफ्ट कॉपी या डिजिटल कॉपी प्रदान करता है। मॉनिटर एक सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करने वाली आउटपुट डिवाइस है। प्रिंटर, प्रिंटर भी एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है, हार्ड कॉपी। प्रिंटर भी एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है, हार्ड कॉपी। प्लोटर, प्लोटर भी एक आउटपुट डिवाइस है, प्लोटर जो कि हार्ड कॉपी आउटपुट देता है। बड़ी साइज के जो आउटपुट होते हैं, हाई क्वालिटी आउटपुट होते हैं, उनको प्रिंट करने के लिए प्लोटर का यूज किया जाता है। जैसे कि बड़ी साइज के होर्डिंग्स होते हैं, फ्लैक्स होते हैं, बैनर होते हैं, उनको प्रिंट करने के लिए प्लोटर का यूज किया जाता है। प्लोटर के द्वारा हाई क्वालिटी ग्राफिक्स को प्रिंट किया जाता है, वेक्टर ग्राफिक्स को प्रिंट किया जाता है। प्लोटर एक आउटपुट डिवाइस होता है। प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर भी एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करता है, सॉफ्ट कॉपी आउटपुट। मॉनिटर और प्रोजेक्टर लगभग एक समान होते हैं, बस मॉनिटर का आउटपुट छोटा होता है, साइज में छोटा होता है, जबकि प्रोजेक्टर का आउटपुट बड़ा होता है। स्पीकर, स्पीकर भी एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें ऑडियो या वॉइस डेटा आउटपुट के रूप में प्रदान करता है, स्पीकर।
यदि हमें साउंड या ऑडियो को इनपुट करना है तो माइक की आवश्यकता है, और यदि आउटपुट के रूप में ऑडियो या साउंड को प्राप्त करना है तो स्पीकर की, हेडफोन की आवश्यकता होती है। स्पीकर या हेडफोन आउटपुट डिवाइस होते हैं। नेक्स्ट आउटपुट डिवाइस है साउंड कार्ड या ऑडियो कार्ड। साउंड कार्ड या ऑडियो कार्ड जो कि हार्डवेयर डिवाइस होती है, जो कि साउंड को प्रोड्यूस करते हैं, साउंड को उत्पन्न करते हैं। साउंड या ऑडियो को उत्पन्न करने के लिए साउंड कार्ड की आवश्यकता होती है, जिसे ऑडियो कार्ड भी कहा जाता है। यदि हमें अपने कंप्यूटर में किसी सॉन्ग को प्ले करना है, म्यूजिक को प्ले करना है, तो साउंड कार्ड का या ऑडियो कार्ड का होना आवश्यक होता है। वीडियो कार्ड या ग्राफिक्स कार्ड, वीडियो कार्ड या ग्राफिक्स कार्ड, यदि हमें अपने कंप्यूटर पर ग्राफिक्स को शो करना है, हाई क्वालिटी गेम्स को प्ले करना है, हाई क्वालिटी वीडियोस को प्ले करना है, तो वीडियो कार्ड या ग्राफिक्स कार्ड की आवश्यकता होती है। मतलब जो वीडियो प्रोड्यूस होता है, जो वीडियो हमारे सामने शो होता है, उसको शो करने के लिए वीडियो कार्ड या ग्राफिक्स कार्ड की आवश्यकता होती है। तो आउटपुट डिवाइस मतलब वह डिवाइस जो कि हमें आउटपुट प्रदान करती हैं, उन्हें कहा जाता है आउटपुट डिवाइस। पहली आउटपुट डिवाइस कौन सी है? मॉनिटर। मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करती है, soft copy output. Printer, printer भी एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करती है, हार्ड कॉपी। कई बार आपसे पूछा जा सकता है हार्ड कॉपी आउटपुट प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, वह होगा प्रिंटर। प्लोटर, प्लोटर का एक क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछा गया है। प्लोटर, प्लोटर एक आउटपुट डिवाइस है, प्लोटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। प्लोटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है और प्लोटर का उपयोग बड़ी साइज के हाई क्वालिटी आउटपुट को प्रिंट करने के लिए किया जाता है। जैसे कि यदि आपको बड़ी साइज का बैनर प्रिंट करना है, फ्लेक्स प्रिंट करना है, होर्डिंग्स प्रिंट करना है, तो प्लोटर का यूज किया जाता है। और प्लोटर का यूज वेक्टर ग्राफिक्स को प्रिंट करने के लिए किया जाता है। वेक्टर ग्राफिक्स को, वेक्टर ग्राफिक्स मतलब जिनकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, हाई क्वालिटी आउटपुट को प्रिंट करने के लिए प्लोटर का यूज किया जाता है। प्रोजेक्टर भी एक आउटपुट डिवाइस है जो कि सॉफ्ट कॉपी आउटपुट देता है। स्पीकर भी एक आउटपुट डिवाइस है जो कि ऑडियो या साउंड डेटा को आउटपुट में प्रदान करता है। साउंड कार्ड या ऑडियो कार्ड जो कि साउंड को या ऑडियो को प्रोड्यूस करता है, उत्पन्न करता है। वीडियो कार्ड या ग्राफिक्स कार्ड जो कि स्क्रीन पर किसी ग्राफिक्स को, किसी वीडियो को शो करने का वर्क करता है। यह सभी होती हैं हमारी आउटपुट डिवाइस। तो इनपुट डिवाइसेस अधिक होती हैं, आउटपुट डिवाइसेस कम होती हैं। अब जो हमारी दो सबसे ज्यादा यूज होने वाली या सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आउटपुट डिवाइस है उनको हम डिटेल में समझने वाले हैं। एक है मॉनिटर और एक है प्रिंटर। तो आउटपुट डिवाइस के अंदर दो डिवाइस को हम डिटेल में समझने वाले हैं, एक तो मॉनिटर और एक प्रिंटर। तो देखते हैं हमारी पहली इंपॉर्टेंट आउटपुट डिवाइस को। पहली यहां पर हमारी आउटपुट डिवाइस है प्रिंटर, और प्रिंटर के हमें यहां पर टाइप्स समझने हैं। सबसे पहले आपको यह समझना है कि प्रिंटर क्या है। प्रिंटर क्या है? प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। आपसे पूछा जा सकता है प्रिंटर किस प्रकार की डिवाइस होती है। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस होती है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें हार्ड कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। प्रिंटर को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। दो कैटेगरी में प्रिंटर की दो कैटेगरी होती हैं, एक होती है इंपैक्ट प्रिंटर, दूसरी होती है नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। एक होती है इंपैक्ट प्रिंटर, दूसरी होती है हमारी नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। प्रिंटर को दो कैटेगरी में, दो भागों में बांटा गया है, एक होती है इंपैक्ट प्रिंटर, एक होती है नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। कई बार आपसे पूछ लिया जाता है निम्न में से कौन एक इंपैक्ट प्रिंटर है, निम्न में से कौन एक नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है। इस प्रकार के क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछे जाते हैं। इंपैक्ट प्रिंटर और नॉन इंपैक्ट प्रिंटर क्या होता है यह समझते हैं हम। इंपैक्ट प्रिंटर वह प्रिंटर होते हैं जो प्रिंटिंग करते समय अपना इंपैक्ट शो करते हैं, अपना प्रभाव शो करते हैं, उन्हें कहा जाता है इंपैक्ट प्रिंटर। जो प्रिंटर प्रिंटिंग करते समय अधिक आवाज करते हैं, अपना इंपैक्ट दिखाते हैं, उन्हें कहा जाता है इंपैक्ट प्रिंटर। इंपैक्ट का मतलब क्या होता है? प्रभाव। जब कोई इंपैक्ट प्रिंटर प्रिंट आउट निकालता है उस समय पर वह शोर अधिक करता है, आवाज अधिक करता है, उसे कहा जाता है इंपैक्ट प्रिंटर। जबकि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर कौन सा कहलाता है? नॉन इंपैक्ट प्रिंटर वह प्रिंटर होता है जो प्रिंटिंग करते समय अपना इंपैक्ट, अपना प्रभाव शो नहीं करता है, मतलब आवाज कम करता है, उसे कहा जाता है non impact printer. Impact printer मतलब वह प्रिंटर जो प्रिंटिंग का वर्क करते समय शोर अधिक करता है, उसे कहा जाता है इंपैक्ट प्रिंटर। और वह प्रिंटर जो प्रिंटिंग करते समय शोर कम करता है, नॉइस कम करता है, उसे कहा जाता है non impact printer. Impact printer जो भी होते हैं यह हाई साउंड देते हैं, प्रिंटिंग करते समय आवाज अधिक करते हैं। इनकी जो प्रिंटिंग क्वालिटी होती है, प्रिंटिंग क्वालिटी वह लो होती है।
इंपैक्ट प्रिंटर की स्पीड जो होती है वह स्लो होती है। इंपैक्ट प्रिंटर में बहुत सारी कमियां होती हैं। पहली कमी क्या है? इंपैक्ट प्रिंटर प्रिंटिंग करते समय साउंड अधिक करता है। इंपैक्ट प्रिंटर की प्रिंटिंग क्वालिटी लो होती है। जो इंपैक्ट प्रिंटर होता है उसकी स्पीड भी स्लो होती है। यह इंपैक्ट प्रिंटर होता है। जब नॉन इंपैक्ट प्रिंटर प्रिंटिंग करते समय बहुत कम साउंड देता है, बहुत कम आवाज करता है, जबकि इसकी प्रिंटिंग क्वालिटी भी बहुत हाई होती है और यह बहुत स्पीड में वर्क करता है। तो जो भी प्रिंटर होते हैं उनको दो भागों में बांटा गया है, इंपैक्ट प्रिंटर और non impact printer. Impact printer printing करते समय अधिक आवाज करते हैं, प्रिंटिंग क्वालिटी इनकी लो होती है और इनकी प्रिंटिंग स्पीड भी स्लो होती है। जबकि non impact printer, non impact printer high speed में प्रिंटिंग करते हैं, इनकी क्वालिटी हाई होती है और प्रिंटिंग करते समय यह कम साउंड देते हैं, वह कहलाते हैं नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। अब इंपैक्ट प्रिंटर में कौन-कौन से प्रिंटर होते हैं? एक होता है कैरेक्टर प्रिंटर, एक होता है लाइन प्रिंटर। इंपैक्ट प्रिंटर में दो कैटेगरी हैं, कैरेक्टर प्रिंटर और लाइन प्रिंटर। कैरेक्टर प्रिंटर कौन-कौन से होते हैं? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और daisy wheel printer. Dot matrix printer और daisy wheel printer character printer के एग्जाम्पल हैं, मतलब यह एक एक कैरेक्टर को प्रिंट करते हैं। जबकि लाइन प्रिंटर मतलब जो एक बार में कंप्लीट लाइन को प्रिंट करते हैं, वह होते हैं ड्रम प्रिंटर और चेन प्रिंटर। तो इंपैक्ट प्रिंटर के अंदर दो कैटेगरी के प्रिंटर आते हैं, कैरेक्टर प्रिंटर और लाइन प्रिंटर। कैरेक्टर प्रिंटर में कौन-कौन से प्रिंटर आएंगे? Dot matrix printer, daisy wheel printer. जबकि लाइन प्रिंटर में कौन-कौन से प्रिंटर आएंगे? ड्रम प्रिंटर और चेन प्रिंटर। ड्रम प्रिंटर और चेन प्रिंटर। तो इंपैक्ट प्रिंटर टोटल चार हैं। आपसे पेपर में कई बार पूछा जाएगा निम्न में से कौन एक इंपैक्ट प्रिंटर है या निम्न में से कौन एक इंपैक्ट प्रिंटर नहीं है। तो इंपैक्ट प्रिंटर चार हैं, कौन-कौन से? Dot matrix printer, daisy wheel printer, drum printer और चेन प्रिंटर। यह चारों ही हमारे इंपैक्ट प्रिंटर हैं। और नॉन इंपैक्ट प्रिंटर कौन-कौन से हैं? Laser printer, inkjet printer, thermal printer. Laser printer, inkjet printer, thermal printer, यह तीनों ही नॉन इंपैक्ट प्रिंटर होते हैं। मतलब स्पीड फास्ट होती है, क्वालिटी हाई होती है और प्रिंटिंग करते समय लो साउंड देते हैं। इंपैक्ट प्रिंटर चार हैं, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर तीन हैं। यहां पर आपको प्रिंटर से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन तैयार करने हैं। आपसे पेपर में पूछा जा सकता है प्रिंटर की क्वालिटी को किस यूनिट में नापा जाता है। प्रिंटर की क्वालिटी को नापा जाता है डीपीआई में।
डीपीआई मतलब dots per inch, dots per inch. Printer की क्वालिटी को किसमें नापा जाता है? डीपीआई में। डीपीआई मतलब डॉट्स पर इंच। कोई भी प्रिंटर होगा उसकी क्वालिटी को डीपीआई में नापा जाएगा, डीपीआई में मेजर किया जाएगा। डीपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? डॉट्स पर इंच। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लेजर प्रिंटर की स्पीड को किस यूनिट में नापा जाता है? लेजर प्रिंटर की स्पीड को, लेजर प्रिंटर की स्पीड को नापा जाता है पीपीएम में। पीपीएम मतलब पेज पर मिनट। लेजर प्रिंटर की स्पीड को किसमें नापा जाता है? पीपीएम में, पेज पर मिनट में। आपसे पूछा जा सकता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की स्पीड को किस यूनिट में नापा जाता है? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की स्पीड को नापा जाता है सीपीएस में, character per second, character per second. Dot matrix printer की स्पीड को सीपीएस में नापा जाता है, लेजर प्रिंटर की स्पीड को पीपीएम में नापा जाता है और सभी प्रकार के प्रिंटर की क्वालिटी को डीपीआई में नापा जाता है। डीपीआई मतलब डॉट्स पर इंच। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, निम्न में से सबसे अधिक तेज प्रिंटर कौन सा होता है? तो सबसे अधिक तेज प्रिंटर होता है laser printer. Laser printer, laser printer एक सबसे तेज प्रिंटर होता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, निम्न में से किस प्रिंटर का उपयोग डीटीपी वर्क में किया जाता है? डीटीपी वर्क मतलब डेस्कटॉप पब्लिशिंग में किया जाता है। तो डीटीपी वर्क में सबसे ज्यादा यूज होता है लेजर प्रिंटर का। डीटीपी वर्क में, डेस्कटॉप पब्लिशिंग वर्क में सबसे ज्यादा यूज किस प्रिंटर का किया जाता है? लेजर प्रिंटर का। लेजर प्रिंटर के अंदर ड्राई पाउडर यूज किया जाता है। ड्राई पाउडर मतलब सूखा पाउडर यूज किया जाता है और लेजर प्रिंटर का जो पाउडर होता है उसे कहा जाता है टोनर। टोनर कहा जाता है। लेजर प्रिंटर में जो ड्राई पाउडर होता है, सूखा पाउडर होता है, उसे कहा जाता है टोनर। और टोनर जहां स्टोर होता है, टोनर जहां भरा जाता है, उसे कहा जाता है कॉट्रिज। कॉट्रिज के अंदर टोनर को रखा जाता है। लेजर प्रिंटर में जो पाउडर होता है उसे टोनर कहा जाता है। टोनर मतलब लेजर प्रिंटर का पाउडर। और टोनर को स्टोर करने के लिए कॉट्रिज का यूज किया जाता है। कॉट्रिज का, कॉट्रिज के अंदर पाउडर भरा जाता है। तो यहां पर हमने प्रिंटर से संबंधित कई प्रकार के इंपोर्टेंट टॉपिक को जाना। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है। प्रिंटर हमें हार्ड कॉपी आउटपुट देता है। प्रिंटर दो भागों में बांटे गए हैं, इंपैक्ट प्रिंटर और non impact printer. Impact printer कौन कौन से होते हैं? Dot matrix printer, daisy wheel printer, drum printer और chain printer. Non impact printer कौन कौन से होते हैं? Laser printer, inkjet printer, thermal printer. हर प्रिंटर की क्वालिटी को डीपीआई में नापा जाता है, डॉट्स पर इंच में।
डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की स्पीड को सीपीएस में नापा जाता है, कैरेक्टर पर सेकंड में। लेजर प्रिंटर की स्पीड को पीपीएम में नापा जाता है, पेज पर मिनट में। लेजर प्रिंटर का उपयोग डीटीपी वर्क में अधिक किया जाता है, डेस्कटॉप पब्लिशिंग के वर्क में अधिक किया जाता है। जो लेजर प्रिंटर होता है इसमें ड्राई पाउडर का यूज किया जाता है, जिसे टोनर कहा जाता है। लेजर प्रिंटर की स्पीड को पीपीएम में नापा जाता है, पेज पर मिनट में। और लेजर प्रिंटर का जो पाउडर होता है, टोनर होता है, उसे कॉटरेज में स्टोर किया जाता है। तो यहां पर हमने समझा प्रिंटर को और प्रिंटर से संबंधित कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट को। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस थी जो कि हमने डिटेल में समझी। अब हम यहां पर एक और आउटपुट डिवाइस जो कि मॉनिटर है उसको डिटेल में समझने वाले हैं। यहां पर हम अगली आउटपुट डिवाइस समझने वाले हैं, मॉनिटर। तो मॉनिटर क्या होता है? मॉनिटर भी एक आउटपुट डिवाइस होती है। मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस होती है। तो मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। सॉफ्ट कॉपी आपसे पूछा जा सकता है, मॉनिटर स्क्रीन पर शो होने वाले आउटपुट को क्या कहा जाता है? मॉनिटर स्क्रीन पर जो आउटपुट शो होता है उसे कहा जाता है सॉफ्ट कॉपी आउटपुट। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मॉनिटर के द्वारा प्राप्त होने वाले आउटपुट को क्या कहा जाता है? मॉनिटर के द्वारा जो आउटपुट प्राप्त होता है उसे कहा जाता है सॉफ्ट कॉपी आउटपुट। तो मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। मॉनिटर के कई टाइप होते हैं। मॉनिटर का टाइप कौन-कौन सा होता है? सीआरटी। सीआरटी मतलब cathode ray tube. CRT monitor का टाइप है जिसका फुल फॉर्म होता है cathode ray tube. CRT monitor का एक टाइप है जिसका फुल फॉर्म होता है कैथोड रे ट्यूब। दूसरा मॉनिटर का टाइप है एलसीडी। एलसीडी, एलसीडी का फुल फॉर्म क्या होता है? Liquid crystal display. Liquid crystal display. LCD जिसका फुल फॉर्म होता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। तीसरा यहां पर मॉनिटर का टाइप है एलईडी। एलईडी जिसका फुल फॉर्म होता है light emitting diode. Light emitting diode. LED का फुल फॉर्म होता है light emitting diode. TFT, TFT जिसका फुल फॉर्म होता है thin film transistor. Thin film transistor. TFT monitor का फुल फॉर्म होता है thin film transistor. Next monitor का टाइप है ओएलईडी। ओएलईडी जिसका फुल फॉर्म होता है organic light emitting diode. Organic light emitting diode. तो मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट प्रदान करता है। मॉनिटर का पहला टाइप है CRT, cathode ray tube, LCD liquid crystal display, LED light emitting diode, TFT thin film transistor, OLED organic light emitting diode. यह मॉनिटर के टाइप हैं। आपसे इनके फुल फॉर्म पूछे जा सकते हैं। कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है सीआरटी किसका प्रकार होता है, सीआरटी किसका टाइप होता है, टीएफटी किसका टाइप होता है। मॉनिटर को, मॉनिटर को वीडीयू भी कहा जाता है, वीडीयू भी कहा जाता है, visual display unit, visual display unit भी कहा जाता है मॉनिटर को, या वीडीटी भी कहा जाता है। वीडीटी मतलब visual display terminal, visual display terminal भी कहा जाता है। मॉनिटर को वीडीयू मतलब विजुअल डिस्प्ले यूनिट या वीडीटी विजुअल डिस्प्ले टर्मिनल भी कहा जाता है। आपको एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां तैयार करना है, मॉनिटर स्क्रीन की साइज को किस प्रकार नापा जाता है? मॉनिटर स्क्रीन की साइज को किस प्रकार मेजर किया जाता है? मॉनिटर स्क्रीन की साइज को विकर्ण में, विकर्ण मतलब डायगोनली मेजर किया जाता है, ना इसको हॉरिजॉन्टली नापा जाता है ना वर्टिकली नापा जाता है। मॉनिटर स्क्रीन की साइज को विकर्ण में मतलब डायगोनली मेजर किया जाता है। कई बार पेपर में पूछ, पूछा गया है कि मॉनिटर स्क्रीन की साइज को किस प्रकार नापा जाता है, वह होगा डायगोनली या विकर्ण में। विकर्ण के रूप में मतलब डायगोनली स्टाइल में मॉनिटर स्क्रीन की साइज को नापा जाता है। मॉनिटर स्क्रीन पर किसी भी ऑब्जेक्ट को एक डॉट के माध्यम से, एक पिक्सल के माध्यम से शो किया जाता है। मॉनिटर स्क्रीन पर किसी भी ऑब्जेक्ट को शो करने के लिए डॉट या पिक्सल का यूज किया जाता है। पिक्सल, मॉनिटर स्क्रीन पर किसी भी ऑब्जेक्ट को शो करने के लिए पिक्सल का यूज किया जाता है। पिक्सल किसी पिक्चर का, किसी ग्राफिक्स का सबसे छोटा एलिमेंट होता है। आपसे पूछा जा सकता है स्क्रीन पर शो होने वाले किसी ऑब्जेक्ट का सबसे स्मॉल एलिमेंट क्या होता है, वह होगा पिक्सल, क्योंकि स्क्रीन पर किसी भी ऑब्जेक्ट को शो करने के लिए पिक्सल का यूज किया जाता है, डॉट का। स्क्रीन पर कोई भी ऑब्जेक्ट मल्टीपल डॉट के माध्यम से, मल्टीपल पिक्सल के माध्यम से बनता है। जब बहुत सारे पिक्सल मिल जाते हैं तो उसे कहा जाता है रिजोल्यूशन। स्क्रीन पर किसी भी ऑब्जेक्ट को डॉट से या पिक्सल से शो किया जाता है। नंबर ऑफ पिक्सल को रिजोल्यूशन कहा जाता है, मतलब बहुत सारे पिक्सल के कलेक्शन को रिजोल्यूशन कहा जाता है। रिजोल्यूशन जितना अधिक होगा, पिक्चर की क्वालिटी, ग्राफिक्स की क्वालिटी उतनी अच्छी होती है। मतलब पिक्सल की संख्या ज्यादा होने पर रिजोल्यूशन अच्छा हो जाता है, जिससे पिक्चर की क्वालिटी अच्छी होती है। और यदि पिक्सल कम हो जाते हैं, रिजोल्यूशन कम हो जाता है, तो पिक्चर क्वालिटी खराब हो जाती है।
तो स्क्रीन पर किसी भी ऑब्जेक्ट को डॉट से या पिक्सल से शो किया जाता है और बहुत सारे पिक्सल के कलेक्शन को रेजोल्यूशन कहा जाता है। रेजोल्यूशन पर पिक्चर की क्वालिटी डिपेंड होती है। रेजोल्यूशन को पीपीआई में नापा जाता है। पीपीआई में जो रेजोल्यूशन होता है उसे पीपीआई में नापा जाता है, मेजर किया जाता है। पिक्सल पर इंच, पिक्सल पर इंच में रेजोल्यूशन को नापा जाता है, मेजर किया जाता है। रेजोल्यूशन मतलब नंबर ऑफ पिक्सल। रेजोल्यूशन को किस यूनिट में नापा जाता है? पीपीआई में। पीपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? पिक्सल पर इंच। तो यहां पर हमने मॉनिटर को समझा, मॉनिटर से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को समझा। मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि हमें सॉफ्ट कॉपी आउटपुट देता है। मॉनिटर का पहला टाइप है CRT, cathode ray tube, LCD, liquid crystal display, LED, light emitting diode, TFT, thin film transistor, OLED, organic light emitting diode. Monitor को वीडीयू मतलब विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी कहा जाता है, वीडीटी विजुअल डिस्प्ले टर्मिनल भी कहा जाता है। मॉनिटर की साइज को विकर्ण में या डायगोनली में मेजर किया जाता है, नापा जाता है। मॉनिटर पर किसी भी ऑब्जेक्ट को पिक्सल से या डॉट से शो किया जाता है। जब बहुत सारे पिक्सल या डॉट मिल जाते हैं तो उसे रेजोल्यूशन कहा जाता है। रेजोल्यूशन को पीपीआई में नापा जाता है या मेजर किया जाता है। यह था हमारा दूसरा आउटपुट डिवाइस मॉनिटर। तो आज की वीडियो में हमने इनपुट डिवाइसेस को समझा, सभी प्रकार की इनपुट डिवाइस की वर्किंग को समझा, आउटपुट डिवाइसेस को समझा और दो आउटपुट डिवाइस मॉनिटर और प्रिंटर को डिटेल में समझा। आज की वीडियो में हमने कम से कम समय में इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस का रिवीजन किया है, दोनों टॉपिक को शॉर्ट में समझा है। इस वीडियो के माध्यम से आपको पेपर में बहुत हेल्प प्राप्त होने वाली है। आप इन सभी टॉपिक को पढ़ें, समझें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।